देखिए, G20 राष्ट्राध्यक्षों के साथ साथ उनके परिवार वाले भी भारत आए हुए हैं और शनिवार को इंडोनेशियाई राष्ट्रपति के बेटे और बहू सड़क के रास्ते से आगरा पहुंचे। ये तमाम खबरें आप तक होंगी, पहुंचाएंगे। फिलहाल तस्वीरें आपके सामने। ऋषि सुनक इस वक्त अक्षरधाम मंदिर से बाहर निकल चुके हैं और यहां से जो कार्यक्रम है आपको बता दें, यहां से सीधे राजघाट पहुंचेंगे, महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि देंगे और यहां पर जो कार्यक्रम आयोजित किया गया है उसमें शिरकत करेंगे। फिलहाल ये तस्वीरें आपके सामने, ऋषि सुनक के साथ उनकी पत्नी अक्षता मूर्ति भी मौजूद है और अब अक्षरधाम मंदिर से बाहर निकल चुके हैं। यहां पर उन्होंने कुछ समय व्यतीत किया और लगभग आधे घंटे से ज्यादा का वक्त रहे हैं इसके अंदर, अक्षरधाम मंदिर के अंदर ऋषि सुनक। आदित्य हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आदित्य, काफिला बाहर निकल चुका है गाड़ियों का ऋषि सुनक के?
बिल्कुल, देखिए तस्वीरें आप लगातार देख सकती हैं। छह इक्यावन पे ऋषि सुनक अक्षरधाम मंदिर के अंदर पहुंचे थे और अभी इस समय सात तिरालीस का वक्त हो रहा है। लगभग एक घंटा, एक घंटे में कुछ मिनट शेष हैं। लगभग एक घंटे का समय जो है उन्होंने अपनी पत्नी के साथ मंदिर के अंदर बिताया, जहां पर विशेष पूजा अर्चना की व्यवस्था की गई थी। अभी से 10 मिनट पहले इस रूट को बंद कर दिया गया था और जो एक कार्यक्रम तय था, एक घंटे का समय उनको मंदिर के अंदर रहना था। अभी यहां से जो सूचना मिल रही है कि यहां से वो राजघाट की ओर बढ़ सकते हैं, क्योंकि लगभग 8 बजे का जो समय बताया जा रहा है वो वहां पर पहुंचने का है। अभी जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि अभी उनके जाने के बाद कहीं ना कहीं रूट को खोलने की जो व्यवस्था है वो की जा रही है और जिस तरीके से ऋषि सुनक यहाँ पर पहुंचे उसके बाद कहीं ना कहीं यहाँ पर जो सुरक्षा व्यवस्थाएं थी, जो यहाँ पर व्यवस्थाएं थी, उन सभी को अलर्ट मोड पे किया गया। अभी आप देख सकते हैं तस्वीरों में कि जो यहाँ पर पुलिसकर्मी, जो यहाँ पर केंद्रीय सुरक्षा बलों के जवान थे, वो रूट खोल रहे हैं। आज किसी भी मूवमेंट की वजह से दिल्ली के लोगों को परेशानी ना हो, इसके लिए कहीं ना कहीं दिल्ली पुलिस लगातार प्रयास कर रही थी और आज ऋषि सुनक का लगभग एक घंटे यहाँ स्वामीनारायण अक्षरधाम मंदिर में होना बहुत सारे मायने निकालता है। जी जी
बिल्कुल, कई संदेश यहां पर दिए गए हैं और सुबह सुबह की जो शुरुआत है वो ऋषि सुनक ने मंदिर के साथ की है।
बस।
अक्षरधाम मंदिर में पहुंचे और स्वामी नारायण भगवान के दर्शन ऋषि सुनक ने किया अपनी पत्नी अक्षता के साथ और अब उनका जो काफिला है वो अक्षरधाम मंदिर के बाहर निकल चुका है। जैसा कि आदित्य बता रहे थे कि छह बजकर इक्यावन मिनट पर उनका काफिला अंदर गया और अभी इस वक्त समय हो रहा है लगभग पौने आठ बजे का। जब बाहर निकलता हुआ काफिला नजर आया तब सात बजकर कुछ तैंतालीस चवालीस मिनट हो रहे थे, यानी कि लगभग एक घंटे का समय, क्योंकि भव्य, बड़ा और खूबसूरत परिसर है अक्षरधाम मंदिर का और इस खूबसूरती को देखते हुए और साथ ही भगवान स्वामी नारायण के दर्शन करते हुए, उनकी पूजा करते हुए भी नजर आए ऋषि सुनक। जो मंदिर प्रबंधन है उनकी तरफ से कहा गया कि जो सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए, साथ ही साथ पूजन के लिए भी खास इंतजाम किए गए थे, खासतौर से ऋषि सुनक और उनकी पत्नी के लिए। ये दो तस्वीरें आपके सामने। और अब जो राजघाट की तरफ का रुख है ये काफिला करता हुआ नजर आएगा। राजघाट पहुंचेंगे और महात्मा गांधी की जो समाधि स्थल है यहां पर पुष्पांजलि अर्पित की जाएगी, श्रद्धांजलि दी जाएगी। और ऋषि सुनक के साथ साथ G20 देशों के जो तमाम नेता इस वक्त दिल्ली में मौजूद हैं वो भी राजघाट पहुंचेंगे और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। महात्मा गांधी के पसंदीदा भजनों का यहां पर परफॉर्मेंस भी होगा। और आज का जो कार्यक्रम है वो आठ बजकर पंद्रह मिनट का है राजघाट पहुंचने का, और उसके बाद से सीधे भारत मंडपम का रुख किया जाएगा। वहां पर आज तीसरा सेशन होना है और तीसरे सेशन में वन फ्यूचर पर बातचीत होगी।
Zee News.